हेलो वाइज दिसी रहूल फॉम इंफिल रहूल जैसा आप थमनेल देखकर ही वीडियो पर आगा हो कि जो आइफोन 11 है वो आपको 22,000 रुपर की रेंज के अंदर मिल रहा है इन सारे टॉपिक्स को पर बात करेंगे देन अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइ के अंदर काफी डिमांड है अगर आप देखोंगे अमजन फिलिपकार्ट पर तो यह जो फोन है इसके उपर काफी सारे डिसकाउंट के ओफर आते रहते हैं यह जो फोन है लास्ट फिलिपकार्ट पर 45,000 रुपे की रेंज के अंदर आया था और मैंने एक वीडियो भी बन पर आपको कुछ एससरी मिल रही थी अभी काफी लोगों के मेरे पास कमेट आ रहा है कि आईफोन 11 या फिर आईफोन 12 उसकी जो प्राइज है उसके उपर आप वीडियो बनाओ तो यह जो आईफोन 11 उससे रिलिटेड यह वीडियो है जैसा आपने इंस्टाग्राम के इनकी प्राइजिंग देख लेना इसके बारे में बात करते हैं अभी जैसा गया जो आईफोन 11 है वह भी इसकी जो मार्केट के अंदर प्राइज है वह आपको 50,000 रुपे के नीचे कहीं नहीं मिलने वाला है कुछ ऑफर्स भी आजाएं के फिर भी नहीं मिलने वाला है में लगबां 15,000 रुपեर अगर नहीं की बात करें तो और नहीं की बात करें तो वह उत्युक्ट स्केश्युफ यहिगा यदर कहीं मिलने वाला है आइफोन 12 लॉंच होने के बाद भी आइफोन 11 की जो सेल है वो काफी मार्केट के अंदर अभी चल रही है और लोग काफी फ्रॉड भी कर रहे हैं तो OLX के उपर काफी ऐसे पोस्ट है कि अध्यक्राइन तो वहां से आप अंके साथ चैट कर सकते हो जब आप वहां से औरडर प्लेस करोगे तो यहां तो पैसे लेकर वहां को ब्लॉक कर देंगे या ऐसा कुछ scene रेने वाला है तो वहाँ पर आपको क्या मिलेगा फर्स्टली तो आपको iPhone का clone भी मिल सकता है and second case में कि उसके अंदर कुछ आपको कोई product भी नहीं मिलता है तो ऐसा कुछ case भी रहता है तो guys मेरा ये video बनने का motive ही है कि आप ऐसे fraud के अंदर नहीं आए अगर आपको iPhone purchase करना है तो एक legal authorized reseller से purchase करो या फिर ऐसा कोई seller से purchase करो कि उसके पास में जो legal है वो bill हो अगर गईज आपको OLX से phone second hand purchase ही करना है तो आपके अपनी city के अंदर ऐसा post देखो कि वो आपकी city का हो और उसके घर पे जाके या फिर कहीं उसको बुला के वहां पर deal करो और iPhone को चेक करो उसके bill को चेक करो और iPhone के अंदर जो serial number होते है वो Apple की website पर चेक करो अगर आपकी city के अंदर Apple का authorized reseller या फिर service center है तो वहां पर जाके उस phone को चेक करवा के ही purchase करना ये आपके लिए best तरीका रहेगा iPhone purchase करने का वाईज अगर आपको second end iPhone purchase करने से related कुछी tips चाहिए तो आप comment box के अंदर जरू लिख देना next video जब मैं बनाऊंगा तो वो iPhone second end purchase करने से related जो major tips है कि आपको second end iPhone के साथ में भी क्यासा fraud हो सकता है तो और उसके अंदर कौन से major factors है जो आपको check करके ही एक iPhone purchase करना चाहिए तो वाईज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को like कर देना चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर देना मिलते है next video में तब तक के लिए बाई take care